27th में 2020 दोस्तों ये दिन हम सब स्पेस क्लवर्स के लिए काफी खास होने वाला है क्योंकि इसे दिन एक कॉमेट हमरे पित्वी के काफी करीब से जाने वाला है और हम उस कॉमेट को अपने नंगी आखोसेवी आसमान में देख पाएंगे पर वीडियो को सुर करने से पहले में ये बता दू कॉमेट जो होते है वो एस्टेरोइट से काफी छोटे होते ये कॉमेट हमारे पित्वी से टकरा भी चाते है तो इससे हमारे पित्वी को कोई भी लुकसान नहीं होगा पर हम जिस comment की बात कर रहे है वो comment हमारी पिच्वी से नहीं टेकराने वला है उस comment का नाम है Comet Swan जिसका पूरा नाम है S-2020 F8 Swan दोस्तों ये एक non-periodic comment है non-periodic comment का मतलब इसका कोई भी orbital period नहीं है हमें पता नहीं है कि ये एस्ट्रोड फिर से कब हमारी पिच्वी के करीब आएगा पिचली बार इसे साल 2009 में देखा गया था दोस्तों इस comment की एक खास बात है ये अपने Nikon के 5D camera के साथ हरात के आस्मान की तस्वीरे खीच रहे थे तब इनके camera में एक comment capture हुआ जब इस comment की तस्वीर बहुत ज़्यादा वारेल हुई तब NASA ने इस comment का नाम रखा Comet Swam और ये एक ऐसा पहला comment बन गया जिससे एक Korean teenager नहीं हो जा था दोस्टो ये comment 12 में से ही हमारे पिछवी के करीब होगा और 27 में को ये हमें अपनी नंगी आखों से आस्मान में देखने को मिलेगा दोस्टो शायद इस comment को हम 29 में तक भी आस्मान में देख पाएंगे दोस्टो 2020 का में महीना हम कोस्मो लवर्स के लिए काफी खास होने वाला है 16 में 2020 में एक बहुती कमाल का और एक rare एस्टोनमिकल इवेंट होने वाला है दोस्टो आपको उसके बारे में नहीं पता है तो हमारे description जरूर चेक करें दोस्तो इस वीडियो को अंतर देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्राइए दोस्तो मैं अन्सीन इज़ाज़ देता हूँ आपसे मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ